विष्णु जी, Places of Worship Act 1991, यह क्या है, इसको कैसे समझा जाए? उनका interpretation यह है, कि अगर किसी जगह मंदिर या मजिद की लड़ाई है, यहां पर हिंदू समाज का आदमी कह रहा है कि हमाई मंदिर थी, इसको गलट ढंक से मंजिद के रूप में convert किया गया है, तो उनका interpretation यह है, इसके लिए आप कोर्ट में case file नहीं कर सकते हैं, इस बात को यह यह समझाता हो चुका है, नरसिम्मा राओ के साथ 1991 में, यह सिर्व राम मंदिर के dispute पे judgment आएगा, बाकी dispute पे judgment नहीं आएगा, ना इसकी आप कोई court में जाके बात कर सकते हैं, यह उनका interpretation है, मेरा interpretation है कि वो political narrative से driven है, पर जो act में लिखा है वो आपने देखा नहीं है, places of worship act मे जैसे अभी मैंने आपको पहले discuss किया, शास्तिक लाओ यही है, कि once a temple, always a temple, तो जब आपने किसी मंदिर को आपने जबरन कबजा किया है, किसी मंदिर में घुसके नमाज पढ़ लेने से उसका धार्मिक स्वरूप नहीं बदलता है, वो मंदिर का ही रहता है, तो इसलिए places of worship act, सबसे बली बात यह हम लोग लिए dream situation है कि places of worship act को repeal कर दिया जाए, it's a dream situation for us, पर जब तक सरकार नहीं करती है, तो जो religious character word है, उसको interpret किया है, on will Mr. Justice Rohitranjan Agrawal साब का इलावाद High Court के judge है, उनका इसमें बड़ा अच्छा detailed फैसला है, उसको हमें पढ़निंग जर्वत है, ज हम लोग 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 लिए dream situation.